कलमना इलाके के एक पंपर पैट्रोल देने में देरी होने से गुसाए गुंडों ने एक करमचारी को चाकू मार कर जखमी कर दिया यह गटना सोमवार की रात साड़े आड़ बजे हुई जखमी करमचारी बाठोडा चौक निवासी साहिल मौमद अकरम कुरेशी है कलमना थाने के तायत आने वाले कामटी मार्ग इस सित जवार पैट्रोल पंपर साहिल काम करता है सोमवार को रात साड़े आड़ बजे दो बहिया क्रमांक MH49BG 6444 पर चार आरूपी पैट्रोल पंप पर आए आरूपियों ने साहिल को उनकी गाड़ी में जल्द पैट्रोल भरने को कहा था लेकिन साहिल नाश्ता कर रहा था इसलिए साहिल को पैट्रोल देने में देरी हो गई इससे गुस्सा होकर आरूपी युवक साहिल को गालियां देकर मार पीट करने लगे इसके बाद साहिल की गरदन पर चाकूं मार कर फरार हो गए इस हमले में जखमी साहिल को अन्य करमचारियों ने अस्पताल पहुचाया, सूचना मिलने पर कलमना पुलस ने साहिल के बयान पर अग्यात आरूपियों के खिलाफ विभिन धाराओं के तैट मामला दर्ज किया है, पुलस पैट्रोल पंप के CCTV फोटेज की मदद से आरूपिय के लिए मारने के लिए उठा लिए तो मैं भी अपने बचाव के लिए वहां पर डंडा था मेरे पीटी में वह मैंने भी निकाल लिए तोसी आता भाई में मतला वह हो गया, अब बटान वाला चाकु था, उन्होंने कहसा कि तीन जन्ने डंडा पकड़ लिए और चौती जन संदे की बात है, राम नौमी की दिन की बात है, शाम को सवा नौ बजे की बात है, हमारा एक कर्मचारी थोड़ा कम आये तो उनको नाइट में रखे है, जिन सी जगड़ा हुआ है, तो इदर साइड में आता है, तो उन्हों पेट्रोल डाल रहा था, उसको अभी नया नया आता है, और उन्हों पेट्रोल अगेर बराबर डाला, उन्हों ने गाली गलोच करें, तो इन्हों ने थोड़ा चिड़ गए, तो वह वज़ा से मैटर बढ़े गया, और जिसको मारे उनका साहिल भाई नाम है, इस दस तारीकी गटना है, कलमना कामटी रोड पर एक पेट् के थे, आरोपी, उन्होंने चाकू से उसके उपर हमला किया, लेकिन बहुत माइनर इंजरी है, इंजरी कोई सीरियस नहीं है, गुना इसके उपर दाकल हो चुका है, कलमना पुलिस्टेशन में, तपास अभी जारी है, चारों आरोपी जो है, वो निश्पन हो गए है, और पुलिस्टेशन में लाके उनके पुरा आगी कारवाई की जा चुकी है, इसमें से तीन आरोपी माइनर हैं और एक मेजर है, मेजर आरोपी गोटक किया जा चुका है, ये चाकू इन्होंने कहां से प्रोक्योर किया, उसके उपर अभी हमारा तपास चालू है, और जैसे ही पता चलेगा, उसके इसाब से हम आगी की कारवाई करेंगे, क्यामरा परसन अखिलेश भारत वाज के साथ, अभिशेक पांसी, बीजीन न्यूस, नाकपूर